Hi guys, welcome back to my channel Anu palmist. तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी hand analysis of Elon Musk. तो इनके हाथ का एनालिसिस मैं अपनी वीडियो में आज करूंगी। अगर आपको भी अपने हैंड का एनालिसिस करवाना है तो डिस्क्रिप्शन में आप देखिए, वहाँ मैंने अपना ईमेल एड्रेस दिया हुआ है और अपने चार्जेस भी बताए हुए हैं कि मैं कितना चार्ज करती हूँ फुल हैंड एनालिसिस का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले हम देख रहे हैं कि इनके हाथ का जो साइज़ है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो इतना बड़ा अगर हाथ का साइज़ किसी का हो तो वो उनमें बहुत ही ज़्यादा एनर्जी रहती है। और हम सब जानते हैं कि Elon Musk बहुत ज़्यादा टाइम तक काम करते हैं। ऐसे लोग 18 घंटे तक भी काम कर सकते हैं और ऐसे लोगों की बॉडी में बहुत एनर्जी रहती है। अपने काम को लेके ये कभी भी पीछे नहीं हटते हैं, थकते भी ये देर बाद से ही हैं। और इनके हाथ पे जो उनकी फिंगर्स हैं वो भी बहुत पावरफुल हैं, काफ़ी थिक हैं, तो फिंगर्स में भी इनके काफ़ी ज़्यादा पावर हमें नज़र आ रही है। और सबसे बड़ी बात है जो उनका जो थंब है वो आप देख रहे हैं, थंब कितना अच्छा इनका बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो ऐसे जो थंब के लोग होते हैं वो अपने अंडर 200-300 लोगों को आराम से काम करवा सकते हैं, उनको हैंडल कर सकते हैं। और साथ में ये डोमिनेटिंग नेचर के भी हैं क्योंकि थंब काफ़ी ज़्यादा थिक है। तो हम जानते हैं कि Elon Musk जो है वो थोड़े डोमिनेटिंग है, अपने कलीग से काफ़ी मतलब सख्ती से काम लेना ये पसंद करते हैं। तो ऐसे लोगों का ऐसा नेचर रहता है। और इनकी जो विल और लॉजिक पार्ट दोनों इक्वल हैं और उससे भी पता चलता है कि ये अपना काम खुद भी कैसे करना है, अगर फिजिकली इनको एग्जर्ट करना पड़े अपने काम में वो भी ये कर सकते हैं। तो अगर बैठ के प्लानिंग करनी हो तो वो भी ये कर सकते हैं। तो हम अच्छे से जानते हैं सब कि Elon Musk जो है वो अपनी प्लानिंग्स खुद ही करते हैं और उसको एग्जीक्यूट भी करते हैं और ख़ुद ये अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको बताते हैं कि कैसे करेंगे, जो भी उन्होंने प्लानिंग की होती है तो उनको वो समझाते भी हैं। तो सबसे जो बढ़िया साइन मुझे इनके हाथ पे अभी तक जो दिखा, वैसे तो मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा क्लियर पिक्चर है, लेकिन ज़रूर इनके हाथ पे और भी बड़े अच्छे अच्छे साइंस होंगे जो कि इस पिक्चर में नहीं दिख रहे हैं। लेकिन एक साइन आराम से हमें दिख रहा है और वो ये वाला साइन है। ये है इनके जो थंब पे आई फॉर्मेशन बनना। तो अगर आप थंब पे ऐसा कुछ बनता है ऐसे करके और ऊपर ऐसे, तो ये जो लाइन है वो टेन लकीएस्ट साइन में से एक माना गया है। तो अगर दस लकी साइन होते हैं तो उनमें से एक ये लकी साइन होता है। जिनके भी हाथ में ये साइन होता है वो बहुत ज़्यादा वेल्थ एक्वायर करते हैं, उनके हाथ में बहुत पैसा आता है और वो उसको सेव भी करके रखते हैं। तो हम जानते हैं सब कि Elon Musk जो है वो नंबर वन पोजीशन पे हैं वेल्थ के मामले में, तो maybe because of this sign. तो और भी बड़े सारे साइन ज़रूर होंगे इनके हाथ पे। तो बाकी बार लाइंस भी हैं इनके अंगूठे पे, तो बार लाइंस जो होती है वो अच्छी नहीं होती हैं, ये बहुत खर्चा करवाती हैं। ऐसे लोग जो होते हैं अगर उनके पास पैसे ना भी हों तब भी वो खर्चा करते हैं। तो ये लोग काफ़ी ज़्यादा खर्चीले भी होते हैं। तो ये एक चीज़ है जो उनके हाथ पे है। तो बाकी हम देखेंगे माउंट्स। <clears throat> माउंट्स में इनका मरकरी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है गाइस, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मरकरी माउंट है और मरकरी लाइन भी यहाँ से शुरू होकर एकदम स्ट्रेट बिना कटे फटे ऊपर तक जा रही है। तो इनका मरकरी इनके हाथ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जो कि इनको बिजनेस सेंस देता है और इनके बिजनेस को आगे बढ़ाने में हेल्प करता है। तो हमें अच्छे से पता है कि Elon Musk जो है वो बिजनेसमैन है और इनका बिजनेस क्यों इतना अच्छा चल रहा है, because of His mercury mount मतलब बहुत ही अच्छा है इनका जो मरकरी माउंट है और मरकरी फिंगर भी इनकी काफ़ी अच्छी लेंथ लिए हुए है। तो इनका मरकरी बहुत अच्छा है, जिसकी वजह से इनका बिज़नेस इतने अच्छे से चल पा रहा है। तो सन भी इनका बहुत बढ़िया है। सन लाइन इनकी जहाँ तक मुझे लगता है वो यहाँ से शुरू हो रही है, ऐसे करके जा रही है। जिनकी सन लाइन यहाँ से शुरू होती है, नीचे से, उनके पास तो पैसा आना ही है, उनके, उन्होंने तो ग्रोथ करनी है। सन लाइन जो होती है वो फेम देती है, पैसा देती है, इज्जत देती है, शोहरत देती है। तो इनके पास ये सारी चीज़ें हैं। तो इससे पता चलता है इनका सन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है और फिंगर भी इनकी लंबी है, सन फिंगर भी बहुत लंबी है, जुपिटर थोड़ी छोटी है और सन फिंगर लंबी है इनकी। तो ये रिस्क टेकिंग नेचर के भी हैं, तो रिस्क लेना बहुत पसंद करते हैं और लेकिन रिस्क इनको फल भी जाता है क्योंकि इनका हाथ जो है वो बहुत अच्छा है, जिसकी वजह से ये रिस्क लेते हैं और इनका रिस्क जो है वो इनको फ़ायदा देता है। ऐसे बड़े सारे लोग होते हैं जिन जिनका रिस्क टेकिंग नेचर होता है, जिनकी सन, सन फिंगर लंबी होती है और वो रिस्क लेते हैं, लेकिन उनका रिस्क जो है उनको फलता नहीं है क्योंकि उनका हाथ जो है वो अच्छा नहीं होता है, उस पर कुछ नेगेटिव साइंस होते हैं, नेगेटिव माउंट्स जो होते हैं उनके ज़्यादा डेवलप्ड नहीं होते, तो उस वजह से उनको वो घाटे में चला चले जाते हैं। तो जब भी ऐसा कुछ होता है कि अगर आपकी सन फिंगर लंबी है और सन माउंट बहुत अच्छा है तो ऐसे लोग रिस्क लेते हैं और उनको फलता भी है। तो ये था इनका सन माउंट। और सन अभी मुझे लगता है इन पे जो साइंस वगैरह बन रहा है वो भी हम देख रहे हैं। मरकरी पे तो आई I know कि इनके मरकरी पे अच्छे साइंस बन रहे होंगे, बट यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है। एक लाइन दिख रही है मुझे जो कि होना बड़ी ज़रूरी है, मरकरी पे खड़ी लाइन होना हर एक माउंट पे होना बड़ी ज़रूरी है। तो इनकी मरकरी पे एक लाइन मुझे दिखी, तो ये लाइन जो है वो क्या देती है, लिक्विड मनी देती है। तो ऐसे लोगों के पास लिक्विड मनी कभी भी ख़त्म नहीं होती है। और सन पे हम मैं देख रही हूँ उनके सन पे सबसे बड़ी बात, इतना बड़ा स्क्वायर साइन गाइस, ये बहुत ही बड़ा स्क्वायर साइन है। मैंने बहुत कम लोगों के हाथ में, इनफैक्ट मैंने I guess मुझे ऐसा लग रहा है कि फर्स्ट पर्सन है जिसके हाथ में मैंने इतना बड़ा स्क्वायर साइन देखा है। तो ये स्क्वायर साइन बता रहा है कि इनका जो बिजनेस है वो दूर दूर तक बहुत सारी कंट्रीज़ में फैलेगा और बहुत फले फूलेगा। इतना बड़ा स्क्वायर साइन और सारी जगह से ये बंद है, तो जिससे कि साफ पता चल रहा है कि इनका बिजनेस जो भी ये करेंगे वो बहुत ही अच्छा फ्लोरिश करेगा। और इतना बड़ा ट्रायंगल, ट्रायंगल क्या दिखाता है, प्रॉपर्टी वगैरह, मान सम्मान, ये वो इज्जत वगैरह, और साथ में पैसे भी दिलाता है। तो बहुत ही बड़ा ट्रायंगल साइन भी है इनके सन के नीचे, जो कि इनको आ, हम देख रहे हैं जैसे इनके पास काफ़ी सारा, इनके पास काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है और भी बढ़ रही है, आगे आगे और भी बढ़ती जा रही है, तो वो ये इनको देता रहेगा। और एक नेगेटिव साइन है जो कि ये क्रॉस साइन, प्रोमिनेंट क्रॉस है ये। तो इतना बड़ा और इतना प्रोमिनेंट अगर क्रॉस साइन आपके सन में आ जाए तो वो आपको क्या करेगा, एक तो आपकी बॉस के साथ बिल्कुल भी नहीं बनने देगा, या फिर जहाँ पे आप काम कर रहे हैं आपकी वर्क प्लेस में वहाँ पे वो मतलब आपकी इमेज ख़राब करेगा, और या फिर आपके जो पापा हैं, जो आपके फादर हैं, जो आपके पिताजी हैं, उनके साथ मतभेद रहेंगे, आप उनके साथ आपकी बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो इनमें से Elon Musk के हाथ में जो ये साइन है, क्रॉस साइन, वो क्या चीज़ दे रहा है, इनके पापा के साथ इनकी बिल्कुल भी नहीं बनती है। इनकी बायोग्राफी वगैरह जो भी मैंने देखी है, जहाँ पे मैंने इनके वीडियोज़ वगैरह जो इन पर बनते हैं उन पर मैंने ये सुना है कि इनके पापा के साथ इनकी बिल्कुल भी नहीं बनती है। तो उसके बाद ये इनके सन पे है और सन लाइन काफ़ी लंबी हमने देख ली और मुझे लगता है ये भी कुछ फ़िश साइन इनके सन पे है, डेफिनेटली होगा। तो ये फ़िश साइन अगर है, क्लियर है, तो बहुत ज़्यादा पैसे देता है इतना बड़ा फ़िश साइन सन के ऊपर। तो डेफिनेटली ये सारे साइंस जो हैं इनके हाथ पे वो ये सब चीज़ें इनको दे रहे हैं। अब आई सैटर्न की बारी, तो सैटर्न पे आप देख रहे हैं कि ये एक खड़ी लाइन है और यहाँ से भी एक जा रही है और ये तो फेट लाइन है। तो खड़ी लाइन होना आपके सैटर्न पे बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पैसा चाहिए, अगर आपको चाहते हो आप आपके मनी का फ्लो बंद ना हो, तो खड़ी लाइन होना बड़ा इंपॉर्टेंट है जो कि इनके हाथ पे है। और साथ साथ में एक स्क्वायर साइन भी है, आप देख रहे हैं यहाँ पे सैटर्न पे बहुत ही बड़ा स्क्वायर है, जो कि क्या करेगा, एक तो उनको प्रोटेक्ट करेगा अगर इनकी हेल्थ वगैरह खराब रहती है उस चीज़ से बचाएगा, और साथ में इनकी मनी जो भी ये स्पेंड करते हैं, जो भी बड़ा खर्चा करते हैं, इनकी जो इनका जो पैसा है उसको बचा के रखेगा। स्क्वायर मतलब स्क्वायर साइन मतलब कि वो उसको प्रोटेक्ट करेगा, चारों तरफ से उसको वेस्ट नहीं होने देगा। मतलब आ, कुछ लोग होते हैं जो कि काफ़ी सारे पैसे वेस्ट कर देते हैं, इन्वेस्टमेंट गलत हो जाती है, तो ये उस चीज़ को बचाएगा। और हेल्थ में भी इनको आ, क्या करेगा कि अगर कोई इनको प्रॉब्लम्स आती हैं, अब प्रॉब्लम्स तो सभी को आती हैं, ऐसा तो है नहीं कोई भी बीमार नहीं पड़ता, हर कोई पड़ता है, लेकिन वो छोटी टेम्परेरी रहेंगी, वो परमानेंट नहीं होगी, बड़ी बीमारी नहीं लगने देगा। तो ये इनके हाथ में एक साइन है जो इनके सैटर्न पे था। और सैटर्न माउंट भी इनका अच्छा है। जुपिटर जो है वो इनका जुपिटर माउंट भी अच्छा है। तो जुपिटर माउंट पे हम क्या देख रहे हैं, एक तो स्क्वायर साइन देख रहे हैं, बड़ा बड़ा स्क्वायर साइन, तो ये बहुत ही अच्छा है। स्क्वायर साइन जो होता है वो टीचर स्क्वायर कहलाया जाता है। ऐसे लोग जो होते हैं वो दूसरे को अपनी बात अच्छे से समझा पाते हैं, उनको अच्छे से पता होता है कि उनके उन जो कलीग्स हैं उनको कै, उनसे कैसे काम निकलवाना है, या फिर वो अपनी बात को बड़े अच्छे से रख पाते हैं दूसरे के सामने कि दूसरा बंदा समझ जाए। और ऐसे बंदे फूडी भी होते हैं और साथ में जो भी खा खाएंगे जो भी है तो उनको पेट से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स कम रहती हैं। अच्छा मतलब हेल्दी खाना खाना खाते हैं और हेल्दी ही उनको खाने को मिलता है, ऐसा कुछ रहता है। तो जुपिटर इनका जो है वो भी अच्छा है और उस पर एम्बिशन लाइन भी है। एम्बिशन लाइन होना बड़ी ज़रूरी होती है। अगर आप एम्बिशियस हो तो अगर लेकिन आपके पास एम्बिशन लाइन नहीं है, है लेकिन फीकी है, तो उसमें क्या होगा कि आप सिर्फ दिमाग में ही सोचते रह जाओगे कि मैंने ऐसे करना है लाइफ में, ऐसे करना है, मैं ये करूँ, लेकिन आप उठ के ऐसी हिम्मत नहीं आएगी कि आप वो काम स्टार्ट कर सको। तो एम्बिशन लाइन्स जो होती हैं वो यही काम करती हैं, आपको हिम्मत देती हैं, आपको उठाती हैं, अपने गोल की तरफ भगाती हैं। तो ये चीज़ भी बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि इनके हाथ पे है। और उसके बाद आ गया इनका इनर और आउटर मार्स। तो आउटर मार्स और इनर मार्स भी दोनों बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। यहाँ पे थोड़ा आपको कम लग रहा होगा दबा हुआ, क्योंकि ये जो है ये फोटो ही इस तरह से ली गई है कि ये काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है और थोड़ा पीछे की तरफ है, तो इस वजह से ये छोटा नज़र आ रहा है। पर इनके दोनों हाथ पे जो इनर मार्स और आउटर मार्स दोनों ही अच्छे हैं। तो ऐसे जो लोग होते हैं जिनके हाथ पे मार्स अच्छा हो तो वो अगर मेटल से जुड़ा हुआ बिजनेस करें तो बहुत फलता फूलता है। ऐसे लोग अगर ज़मीन से जुड़ी हुई जुड़ा हुआ बिजनेस करें तो वो भी फलता फूलता है। तो Elon Musk को हम जानते हैं कि टेस्ला कार जो कंपनी है वो इनकी है और टेक्नोलॉजी में भी ये हैं बहुत ज़्यादा, और साथ में रॉकेट वगैरह ये बनाए हैं इन्होंने बड़े सारे, तो उनके उनमें सब में क्या लगता है मेटल। और आ, मतलब कार जो है वो सड़क पे भागती हैं तो रोड से भी जुड़े हुए काम इनको फ़ायदा देंगे, तो वो भी चीज़ हम यहाँ पे क्लियर हो रही है कि इनका जो बिज़नेस है वो एकदम इनके हाथ के अकॉर्डिंगली ही इन्होंने चूज़ किया है।
तो ये है इनके मार्स और हम देख रहे हैं कि इनकी डबल लाइफ लाइन है गाइस। डबल लाइफ लाइन जिनकी आ जाए उन वो लोग सौ साल से भी ऊपर जीते हैं और उन लोगों में बहुत ज़्यादा एनर्जी रहती है। तो ये भी इनके हाथ में एक और अच्छी बात आ गई, एक तो उनका हाथ का साइज़ काफ़ी बड़ा है, दूसरा इनकी जो लाइफ लाइन है वो डबल है। तो ये ये दिखाती हैं कि ये काफ़ी लंबी उम्र तक जिएंगे, हंड्रेड से भी ऊपर जा सकते हैं। तो ये एक अच्छी और चीज़ आ गई। और इनके हाथ में जो वीनस है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, वीनस भी इनका बहुत अच्छा है। वैसे तो उनके हाथ में सभी माउंट बहुत ही अच्छे हैं, वीनस अच्छा है तो ये लग्जरी से जुड़ी हुई जो भी आइटम बेचेंगे वो उनकी बहुत ज़्यादा बिकेगी और चलेगी। और जो हम जैसे जानते हैं कि ये टेस्ला कार कंपनी के मालिक हैं, तो कार जो होती है वो लग्जरी आइटम है, तो वो इनका वो भी बिज़नेस बहुत अच्छा चल रहा है। और भी बड़ी सारी टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ये चीज़ें करते रहते हैं, तो वो सारी चलेंगी क्योंकि वो भी लग्जरी में ही आ जाती हैं। तो ये हो गया। और उसके बाद लग्जरी लाइंस भी काफ़ी सारी हैं इनके हाथ पे, तो लग्जरी तो इनकी ये अवेल कर ही रहे हैं, अपनी इनकी लाइफ है ही ऐसी कि लग्जरी ही लग्जरी है इनके आगे पीछे। तो उसके बाद हो गया कि मून माउंट, मून माउंट जो है वो भी बहुत अच्छा है, उस पर स्क्वायर साइन है। मून माउंट पे स्क्वायर साइन अगर आ जाए तो उसका ये मतलब होता है कि आप कहीं फ़ॉरेन जाओगे, वहाँ काम करोगे तो आपको बहुत फले फूलेगा, वहाँ जाके आप प्रॉपर्टीज़ खरीदोगे, वहाँ जाके आप अपना बिजनेस बढ़ाओगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो मून माउंट तो इनका बहुत ही अच्छा है, होना भी चाहिए। Elon Musk का हाथ है तो मून माउंट तो ज़रूर ही अच्छा होगा इनका डेफिनेटली, क्योंकि इनका इन्होंने खुद से ही सारा कुछ सीखा है। इन्होंने, मैंने इनके बारे में सुना था कि इन्होंने जो रॉकेट साइंस है वो बुक से पढ़ पढ़ के इन्होंने सीखी है, तो इन्होंने कोई भी ऐसी कोई ऑफिशियल पढ़ाई नहीं की हुई उस, उसमें। तो इतना इनका मून माउंट स्ट्रांग होने की वजह से ही ये वो काम कर पाए। और भी बड़ी सारी इन्होंने इन्वेंशंस की हुई हैं, तो वो ये कर भी रहे हैं, बड़े सारे प्रोजेक्ट्स इनके चल रहे हैं। और सब में क्या आती है, वो सोच आ जाती है, वो डेप्थ, आप कितना सोच पाते हो, कितना आपके थॉट्स कितने क्लियर हैं, कितना ज़्यादा आपके जो मतलब अगर आप कोई चीज़ करोगे जो आपके दिमाग में है तो वो करने की कितनी हिम्मत है, तो वो सब कुछ मून माउंट दिलाता है। और साथ में फॉरेन से कनेक्शन भी मून माउंट ही देता है। तो आप देख रहे हैं कि साउथ अफ्रीका में ये पैदा हुए थे, तो ये इन्होंने आगे पीछे कंट्रीज़ में कितनी सारी कंट्रीज़ में जाके अपना बिजनेस बढ़ा लिया है। तो वो सब कौन दे रहा है इनको, इनका अच्छा जो हो रहा है वो मून माउंट की वजह से हो रहा है, और इस पर अच्छे अच्छे साइंस होने की वजह से और भी अच्छा हो गया है। तो बाकी इनका सब हमने देख लिया। हार्ट लाइन जो उनकी है वो सीधे जुपिटर में जा रही है। ऐसे लोग पैसे वेस्ट करते हैं, ऐसे लोगों के पैसे वेस्ट हो जाते हैं। कोई अगर उधार मांगे वो ये दे दे तो वो वापस नहीं आता है, पैसे की वेस्टेज है, लेकिन जितनी इनकी वेस्टेज होती है उससे डबल इनके पास आ जाता है। तो इनके हाथ पे ये भी चीज़ है, क्योंकि हमने सैटर्न पे स्क्वायर देखा था, तो प्रोटेक्शन भी है और साथ में उसको डबल करके देने का भी जो सैटर्न है वो काम करता है। तो ये चीज़ है। बाकी इनकी हार्ट लाइन अच्छी है, कहीं से भी चेन, वो तो जैसा होता है ना चेन टाइप कुछ फॉर्मेशन बनना, वैसा कुछ नहीं है, तो सब इनका ठीक है। हाँ, एक लाइन फॉल हो रही है जो मुझे लगता है यहाँ तक जा रही है, तो ऐसी लाइन अगर हार्ट लाइन से फॉल हो जाए तो डाइवोर्स वो ज़रूर करवाती है। और हम जानते हैं कि इनका दो बार डाइवोर्स हो चुका है, अब मुझे नहीं पता शायद तीन बार हो चुका है, लेकिन मैंने एक जगह सुना था कि इनका दो बार हो चुका है। तो ऐसे लोगों का ये प्रॉब्लम रहती है कि उनका डाइवोर्स होता ही होता है, एक हंड्रेड परसेंट की श्योरिटी हो जाती है अगर ऐसी कोई लाइन फॉल हो जाए तो हार्ट लाइन से जो उनकी है, तो वो हम साफ देख रहे हैं।
और इसके बाद वैसे तो उनकी मैरिज लाइन्स दोनों ही अच्छी लग रही है मुझे, कहीं से कुछ प्रॉब्लम नहीं लग रही है, बट इनका दो टाइम डिवोर्स हो चुका है क्योंकि बिकॉज ऑफ दिस लाइन. और उसके बाद हम देख रहे हैं इनकी माइंड लाइन जो है बहुत ही अच्छी है। माइंड लाइन इनकी छोटी है, मीडियम साइज़ की माइंड लाइन है इनकी। जो इनकी ऐसी माइंड लाइन वाले लोग अगर बिजनेस करते हैं तो उनका बिजनेस बहुत अच्छा चलता है, क्योंकि ऐसे लोगों को पता होता है कि बिजनेस कैसे करना है, उनको बिजनेस सेंस बड़ी ज़्यादा होती है, माइंड बहुत शार्प होता है ऐसे लोगों का, और बिजनेस में माइंड शार्प होना ही बड़ा ज़रूरी होता है, जो कि Elon Musk का है। और उनकी माइंड लाइन में कुछ खास प्रॉब्लम नहीं लग रही मुझे। ट्रायंगल की फॉर्मेशन है, ट्रायंगल भी प्रॉपर्टी देते हैं, वो तो हम जानते ही हैं Elon Musk के पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ है। और अगर कहीं पर आइलैंड अगर इनके माइंड लाइन पे बन रहा है तो वो जो टाइम होगा, वो जो एज होगी, उसमें अगर ये कोई भी डिसीजन लेते हैं तो वो इनका गलत साबित होगा, ऐसा होता है। तो लेकिन मैं अभी कुछ श्योरिटी नहीं कह सकती क्योंकि पिक्चर में कुछ इतना खास मुझे दिख नहीं रहा है। और माइंड लाइन से छोटी छोटी लाइन्स उठ रही हैं जो कि मरकरी की तरफ इशारा कर रही हैं। तो मरकरी की तरफ अगर माइंड लाइन से कोई इंडिकेशन जाए तो उसका मतलब ये होता है कि ऐसे लोगों को बिजनेस करने की चाह बहुत ज़्यादा होती है, वो बिजनेस करते ही करते हैं ज़रूर। अगर ऐसे लोग, अगर कोई नौकरी कर रहा हो और उनके हाथ पे भी ऐसा साइन हो तो वो बिजनेस ज़रूर करेंगे, नौकरी के साथ साथ वो बिजनेस स्टार्ट कर लेंगे। उनका दिमाग रहे बोलेगा उनको कि बिजनेस करना है, करना है, करना है, जब तक वो नहीं कर लेते उनको चैन नहीं मिलता। तो ये जो लोग होते हैं इनके साथ ये चीज़ रहती है। तो जो Elon Musk को हम सब जानते हैं कि वो उन्होंने अपना इतना अच्छा बिजनेस उनका चल रहा है, तो माइंड लाइन बहुत अच्छी है। और थोड़ी माइंड लाइन जो है वो लाइफ लाइन से थोड़ी सी पीछे होके चल रही है, हल्की सी पहले जुड़ी हुई थी फिर पीछे होगी। तो इन्होंने बड़ी ही छोटी एज में अपने आप को संभाल लिया, इंडिपेंडेंट कर लिया। वो भी हम जानते हैं ये अपने माँ बाप से अलग हो गए थे, काफ़ी छोटे थे, अपने पापा के साथ रहते थे, जिनके साथ इनकी बिल्कुल भी नहीं बनती थी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा इनको डांटते थे, प्यार कम करते थे, डांटते ज़्यादा थे। तो इन उस वजह से भी मे बी हो सकता है इन्होंने खुद को संभालना शुरू कर दिया क्योंकि आगे पीछे कोई केयर करने वाला नहीं था। तो ये जो इंडिकेशन है ये वो बता रही है उस चीज़ को। तो एक ये चीज़ इनकी रही। तो अच्छे अच्छे साइंस इनके हाथ में, इनके हाथ का साइज़ सब कुछ मिला के इनको ये richest person of the world बनाता ही है। तो ये जो ऐसे वाले जो लोग होते हैं जिनका हाथ इस तरह का होता है, डेफिनेटली वो लोगों के हाथ में पैसा होता ही होता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ऐसा हाथ हो और आपके पास पैसा ना हो। तो ये था Elon Musk के हाथ की एनालिसिस। और मुझे ये मन था करने का बहुत टाइम से, तो मैं सोच रही थी कि मैं आपके साथ शेयर करूं, तो डिस्कस करने का मन था, तो आज मैंने कर दिया। तो कैसा लगा आपको आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर आपको भी अपना हाथ दिखाना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स मेरा चेक कर लीजिए। मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.